नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णा घोष, आप सभी स्टूडेंट को फिर से स्वागत है how can I help you YouTube channel में। तो दोस्तों आज आप लोग जो डिस्प्ले में देख पा रहे हैं NATS national apprenticeship training scheme. तो आपको अगर आप एक स्पेशली टेक्निकल और एक फ्रेशर्स कैंडिडेट है तो आपको किस हिसाब से JOB मिलेगा। JOB मिलने के लिए गवर्नमेंट का एक पोर्टल ये है nats. अगर आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके रखते हैं तो लॉकडाउन के बाद बताइए या फ्यूचर में जब भी आप अपना स्टडी कंप्लीट कीजिएगा तो ये जो पोर्टल है ये MHRD के द्वारा रन करता है, ministry of human resource development, government of India. यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, एक nats का रजिस्ट्रेशन होता है जो नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम में आपको एनरोल करना पड़ता है। उसके बाद जितना भी सारा रेपुटेटेड कंपनियां है यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारा फैसिलिटीज मिलता है। क्रिएट your NATS resume, तो आपको यहाँ पे रिज्यूम बनाना पड़ेगा। इसके बाद आप यहाँ पे अपना गेट your dream job, आपका हिसाब से आपका जो क्वालिफिकेशन रहेगा उस क्वालिफिकेशन के बेस पे जितना भी सारा कंपनी का रिक्वायरमेंट रहता है यहाँ से आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसे आपको nats का रजिस्ट्रेशन करना है आज का वीडियो में मैं वही दिखाएंगे। फर्स्ट देखिए आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन के एक लिंक मिलेगा, जो लिंक पे जब आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ये ऑफिशियल पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए राइट साइड में लॉगिन और एक एनरोल बोल के ऑप्शन है, आपको एनरोल पे क्लिक करना पड़ेगा। एनरोल पे जब भी आप क्लिक कीजिएगा, आप चाहे तो मोबाइल से भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पार्ट है, आपका कोई भी गलती होने से ये प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा, एकदम से सही से आपको करना है। और अगर आप लोग बंगाली में सेम वीडियो को देखना चाहते हैं तो मेरा दूसरा चैनल जिसका लिंक मिलेगा वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे, जहां से आप लोग इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे welcome to NATS portal enrolment process, आपको यहाँ पे I am है, उसके बाद एक डैश है, आपको ये डाउन एरो पे क्लिक करना है। डाउन एरो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने तीनों ऑप्शन है, एक तो है स्टूडेंट, एक इंस्टीट्यूशन, एक एस्टेब्लिशमेंट। आपको क्या करना पड़ेगा, एज ए स्टूडेंट का हिसाब से रजिस्टर करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो जब भी आप यहाँ पे स्टूडेंट सिलेक्ट कीजिएगा उसके सामने मैं आगे का प्रोसेस ऑटोमेटिकली पेज जो है आपका आएगा ये वाला, I am a present resident of, आपको यहाँ पे फिर से डाउन एरो पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद आपके सामने आप कौन सा स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप अगर वेस्ट बंगाल से है तो वेस्ट बंगाल यहाँ पे आएगा, जो भी स्टेट से आप है ये यहाँ पे सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे जस्ट वेस्ट बंगाल आपके सामने करके दिखा रहा हूँ प्रोसेस। वेस्ट बंगाल सिलेक्ट किया, वेस्ट बंगाल सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए I am, उसके बाद यहाँ पे I have completed and I am doing. आप यहाँ पे दोनों प्रोसेस को सिलेक्ट करके दिखाते हैं क्या होता है। देखिए यहाँ पे I have completed अगर दिखाते हैं तो यहाँ पे विदाउट बैकलॉग, या यहाँ पे देखिए उसके बाद दो ऑप्शन आता है, graduate engineer, tech, pharmacy, HMCT, architecture, lab science. आपका कौन सा क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर, अगर आप डिप्लोमा मतलब पॉलिटेक्निक है तो आपको यहाँ पे डिप्लोमा इंजीनियर सिलेक्ट करना पड़ेगा। मेरा ग्रेजुएशन है तो जस्ट यहाँ पे मैं इंजीनियरिंग B.Tech को सिलेक्ट किया। उसके बाद इन the year, आपको यहाँ पे कौन सा ईयर पे आप पास आउट है, 2020, 2019 या कौन सा ईयर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सपोज मैं यहाँ पे आपको एक मजे मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक यहाँ पे देखा, अगर आप 2019 सिलेक्ट करते हैं उसके बाद यहाँ पे थ्रो आपको रेगुलर करना पड़ेगा, जो भी आपका हिसाब से रेगुलर जब भी आप सिलेक्ट कीजिएगा। मैं यहाँ पे जस्ट आपको मैं डेमो के हिसाब से दिखा रहा हूँ। उसके बाद आपको सैंडविच यहाँ पे आप येस कीजिएगा, apprenticeship programme except as sandwich student. यहाँ पे येस करने से क्या होगा, नो करने से क्या होगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैं अगर इसको यस करता हूँ तो उसके बाद do you have any work experience, अगर आप यहाँ पे यस कीजिएगा तो कोई भी आपको यहाँ पे जॉब का उतना नहीं मिलेगा। देखिए उसके बाद देखिए sorry you are not eligible to enroll the apprenticeship programme. जब भी आप यहाँ पे एक्सपीरियंस शो कीजिए, आपको यहाँ पे not eligible दिखा, आपको क्या करना पड़ेगा, इसको अगर आप नो करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, इसको भी आपको नो करना पड़ेगा, ठीक है। नो कांग्रेट्स, आपको यहाँ पे कंग्रेचुलेशन दिखा है, congrats you are eligible to enroll. और do you have work experience, आपके पास अगर कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो ये जो nats का पोर्टल है, nats आपके लिए नहीं है। बात को समझिए, अगर आप एक फ्रेशर्स कैंडिडेट है या फिर पास आउट भी है मगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस रहने पर आप वर्क एक्सपीरियंस शो नहीं कर सकते। वर्क एक्सपीरियंस शो करके जॉब मिलने का एक अलग पोर्टल है, जो पोर्टल NCS के नाम से जाना जाता है। मैं उसका भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बहुत जल्दी आपको वीडियो देंगे, जो लिंक आपको मिलेगा वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज लगेगा। आधार कार्ड मैंने यहाँ पे बता दिया, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फर्स्ट चेक करेगा। Aadhaar card, valid personal email ID, आपका एक मेल आईडी होना चाहिए, आपका एक mobile number, passport size photograph JPG format में, बैंक अकाउंट डिटेल्स और जो आपका क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन, ये टोटल आपको 6 डॉक्यूमेंट्स का आपको जरूरत पड़ेगा। 6 डॉक्यूमेंट आपके पास अगर रहता है उसके बाद आपको क्या करना है मैं दिखा रहा हूँ। जस्ट मैं यहाँ पे सही सही कर देता हूँ, I have completed. यहाँ पे जस्ट मेरा तो नहीं है, मैं जस्ट आपको एग्जाम्पल के हिसाब से दिखा रहा हूँ। मैं 2019 ही अगर 2017 अगर सिलेक्ट करता हूँ रेगुलर बेसिस पे, then मैं फिर से आपको ये सब कर देता हूँ, नो नो कर देता हूँ, नो कर दिया। I have above data, इस पे क्लिक करना है। आपका मेल आईडी यहाँ पे डालना पड़ेगा। मेल आईडी डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मेरा मेल आईडी। सो यहाँ पे मेल आईडी डालने के बाद आपका मेल आईडी पे एक मेल जाएगा, आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना पड़ेगा। सेंड ओटीपी पे जब भी आप क्लिक कीजिएगा आपका मेल आईडी पे एक मेल जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं मेरा मेल आईडी को खोल लिया, तो यहाँ पे देखिए nats की तरफ से तुरंत आपको एक मेल रिसीव होगा जहां पे आपको यहाँ पे आपका एक ओटीपी मिलेगा। तो यहाँ पे मैं ओटीपी को कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ओटीपी आपको एक आ जाएगा, आपका ओटीपी। ओटीपी आने के बाद आपको फिर से यहाँ पे नीचे पे आना है। यहाँ पे देखिए वन टाइम पासवर्ड पे ओटीपी को आपको पेस्ट करना है। पेस्ट नहीं होगा, यहाँ पे 221 221 880 तो यहाँ पे दे दिया। उसके बाद कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पे जब भी आप क्लिक कीजिएगा आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर मांगेगा, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि फर्स्ट ईमेल वेरिफिकेशन होने के बाद आपको जो है आपका मेल आईडी यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मेरा जो मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव कर गया। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने, तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे अपना डिटेल्स मांगा जाएगा, जो आपको अपना नेम और पासवर्ड सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे मेरा नेम डाल देता हूँ। सो मैं आपके सामने करके दिखा रहा हूँ। एक रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों, फर्स्ट टाइम चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एजुकेशन रिलेटेड हर एक अपडेट आपको इस चैनल से मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे फिर से अपना पासवर्ड सिलेक्ट करना पड़ेगा। सो मैं यहाँ पे मेरा पासवर्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ। पासवर्ड मैंने बना लिए है। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आगे का प्रोसीड्योर मैं दिखा रहा हूँ। थोड़ा सा आपके सामने ऐसा टाइम लेगा। यहाँ पे देखिए, उसके बाद आप इसको नेवर कर दीजिए। एलिजिबिलिटी चेक हो गया। यहाँ पे क्या हुआ, एलिजिबिलिटी चेक हो गया। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स फॉर एनरोलमेंट, आपको क्या करना पड़ेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है अपना सभी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। नेक्स्ट प्रोसेस मैं दिखाता हूँ आपको। दोस्तों आपको यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपको यहाँ पे क्या terms and condition, eligibility criteria है, सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। आपको बाय क्लिकिंग this box पे क्लिक करना है, उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सो मैं यहाँ पे जब भी एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया, आगे का प्रोसीड्योर यहाँ पे ओपन हो गया। आपको यहाँ पे अपना तस्वीर अपलोड करना पड़ेगा, इमेज, आपका name, father's name, mother's name, सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स डालना पड़ेगा, कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन डालना पड़ेगा। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर लेता हूँ, मेरा जितना भी सारा इंफॉर्मेशन है मैं यहाँ पे थोड़ा अपलोड कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज आप सभी को बता देता हूँ, ये जितना भी सारे डिटेल्स है आपको यहाँ पे अपना हिसाब से डाल देना पड़ेगा। जितना भी सारा बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपका डेट ऑफ बर्थ से शुरू करके हर एक डिटेल्स आपको यहाँ पे अपना हिसाब से आप पहले डाल दीजिएगा। आपका पर्सनल डिटेल्स है, बेसिक इन्फॉर्मेशन जो भी रहेगा हर एक डिटेल्स आप अपना हिसाब से, आपका पिता का नेम, आपका माता का नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आधार, सब कुछ यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। आगे का प्रोसीड्योर जो है मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन डालने के बाद आपको यहाँ पे कम्युनिकेशन इन्फॉर्मेशन डालना पड़ेगा। कम्युनिकेशन मतलब आपके साथ कांटेक्ट करने के लिए आपका पिन कोड, आप कौन सा स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपका जो है कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, आपका mobile number, present address, permanent address, block, इन सभी चीजों को आपको यहाँ पे पिन कोड, सभी चीजों को आपको डालने के बाद आगे का स्टेप में जाना है। तो मैं मेरा जो पर्सनल डिटेल्स है, मेरा कम्युनिकेशन डिटेल्स यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद आगे का प्रोसीड्योर आप लोगों को दिखाता है। दोस्तों अपना कम्युनिकेशन डिटेल्स डालने के बाद आपके सामने आएगा बैंक इंफॉर्मेशन। आपका कौन सा बैंक में अकाउंट है, उस बैंक का कौन सा ब्रांच है, ये सभी कुछ आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा, बैंक का IFSC code डालना पड़ेगा और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके नेक्स्ट प्रोसेस पे आगे बढ़ना है। तो मैं यहाँ पे मेरा जितना भी सारा बैंक डिटेल्स है ये डाल देता हूँ। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको दिखाता है।
तो मैं यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आएगा, जहाँ पे आपको यहाँ पे फिर एक बार मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। मेरा नेटवर्क का थोड़ा इशू हो रहा है, तो मैं फिर से कर दिया। उसके बाद आपके सामने जो पेज आएगा ऐसा एक पेज आ जाएगा जहाँ से आपको फिर से अकाउंट सेक्शन पे जाना है। यहाँ पे देखिए मेरा नेम शो कर रहा है, मेरा एनरोलमेंट आईडी शो कर रहा है, आपको डेट, मैं ऑलरेडी इस प्रोसेस को 2019 में करके रखा था, मैंने आप लोगों के चलते फिर से एक जस्ट मतलब आप लोगों के सामने डेमो करके दिखाया किस हिसाब से आपको करना है। तो मेरा तो ऑलरेडी होके रखा था, तो फिर से आपको यहाँ पे देखिए फुल डिटेल्स में आएगा। मेरा अभी तक पेंडिंग है, आपको पेंडिंग नहीं रहेगा, आपको डिटेल्स अपलोड करने के बाद वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे अकाउंट my profile पे क्लिक कीजिएगा। My profile पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो आपका डिटेल्स है, मतलब एकेडमिक डिटेल्स आपका, हाँ एक चीज़ हो सकता है बार बार यहाँ पे देखिए बेसिक डिटेल्स, ये थोड़ा सा देरी में आपका आ जाएगा। आपका तस्वीर यहाँ पे अपलोड करना है। एडुकेशनल डिटेल्स पर आपको यहाँ पे नीचे आना है। एडुकेशनल डिटेल्स पर आपको सभी सर्टिफिकेट और आपका ट्रेनिंग डिटेल्स, ट्रेनिंग आप कहाँ पे करना चाहते हैं, इन सभी चीज़ों को आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। ट्रेनिंग प्रेफरेंस, ट्रेनिंग मतलब आप कहाँ पे ट्रेनिंग, अप्रेंटिस ट्रेनिंग कहाँ करना चाहते हैं, कौन सा स्टेट में, कौन सा फील्ड में, किस टाइप का इंडस्ट्री है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे इंडस्ट्रीज आपका हिसाब से सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपका फर्स्ट चॉइस, सेकंड चॉइस मांगा जाएगा। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट चॉइस वेस्ट बंगाल दिया हूँ, बर्धमान दिया हूँ। तो सेकंड चॉइस मेरा है महाराष्ट्र का पुणे दिया हूँ मैंने। तो थर्ड चॉइस है मेरा गुजरात, गुजरात का राजकोट। तो आपका हिसाब से आप जहाँ पे भी चाहते हैं सिलेक्ट कीजिएगा, उस हिसाब से आपको यहाँ पे ट्रेनिंग का जितना भी रिक्वायरमेंट है आपको नोटिफिकेशन और आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सभी चीज़ों को आपको सिलेक्ट करके सबमिट करना पड़ेगा अपना हिसाब से। आप कहीं पे भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बंगाल से हूँ, इसके चलते मेरा अपना हिसाब से किया। और डिटेल्स आपको यहाँ पे PDF करके आपका जो है सर्टिफिकेट का, डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, जो रिजल्ट है डिप्लोमा का सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे my profile पे जाता हूँ। My profile के जाने के बाद और यहाँ पे एक चीज़ बार बार हो सकता है टाइम आउट बोल के आपको फिर से बार बार एक नोटिफिकेशन आ सकता है, क्योंकि ये सर्वर का प्रॉब्लम के चलते ऐसा होता है। तो नेशनल nats का जो है फिर से ये पेज ओपन हो गया, मैं दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, टाइम आउट अगर हो जाता है तो फिर से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करते टाइम आपका पासवर्ड और यूज़र आईडी, अगर पासवर्ड आपको याद नहीं है तो फॉरगॉट पासवर्ड के करके आप यहाँ पे फिर से लॉगिन हो जाइएगा और अपना जितना भी सारा डिटेल्स है आपको यहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा। डिटेल्स मतलब, और जो JOB का देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन आता रहता है, तो मैं प्रोसेस को दिखा देता हूँ एक बार।
दोस्तों आपका सभी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड कर देना पड़ेगा PDF format में, उसके बाद ये वेरीफाई हो जाएगा।